पंचंगेट्स कहीं भी उड़ता था, बैठता था, गिरता था और कभी-कभी तो बात उसकी कॉलर तक भी पहुँच जाती थी नहीं समझे? अरे भाई, छोटे-मोटे जगडे तो होते ही रहते हैं लेकिन उसमें कपडों का क्या दूश? मम्मी का भी बस एक ही सवाल रहता था गट्टू से गट्टू, आज फिर तुम शर्ट खराब करके आये हो बिटा कपडों के साथ मस्ती नहीं करनी चाहिए और इस प्रकार गट्टू का बस एक ही जवाब होता था सौरी मम्मी, आगे से ऐसा नहीं होगा और दूसरे दिन शाम को, फिर स्कूल यूनिफॉर्म खराब लेकिन चिंकी की बात ही कुछ अलग थी चिंकी को बस अच्छे-च्छे कपड़े पहनने का ही शौक नहीं था चिंकी कपडों का खयाल भी अच्छे से रखती थी अपने कपडों से वो प्यार करती थी दाग तो दूर चिंकी के कपडों पर छोटी से मक्षी भी नहीं बैठी देखी किसी ने कपडों के मामले में ऐसी थी चिंकी और ऐसे ही चलता रहा धिरे धिरे गट्टू चिंकी बड़े होते गए स्कूल के आवर्स भी बढ़ते चले गए और फिर स्कूल के बाद ट्यूशन गट्टू चिंकी सुबह से शाम तक स्कूल के यूनिफॉर्म में ही रहने लगे और कलरफुल कपड़े कबड में ही पड़े रहने लगे क्या यार गट्टू सुबह हो या शाम बस ये एक ही सफेद यूनिफॉर्म बोर हो गई हूँ मैं लेकिन कर भी क्या सकती हूँ स्कूल में कलरफुल कपड़े पहन कर आना तो अलावड ही नहीं है लेकिन मैं बिल्कुल भी बोर नहीं हुआ हूँ मुझे ये यूनिफॉर्म भी बहुत पसंद है ये सुनकर चिंकी गट्टू को ताना मारती हूई बोली हाँ हाँ तुम्हें यूनिफॉर्म तो सबसे ज्यादा पसंद होगा क्योंकि वो सफेद जो है और सफेदी की चमकान मिटाना तो तुम्हारी होबी है ए चिंकी यार ऐसा क्यों कह रही हो देखो सरा अपने यूनिफॉर्म को क्या हालत कर दी है सौरी आगे से ऐसा नहीं होगा बात केवल चिंकी की ही नहीं थी स्कूल के बाकी बच्चे भी दिन भर बस यूनिफॉर्म पहन कर बोर हो गए थे और इतना ही नहीं मिश्रा सर भी बच्चों को हर रोज बस स्कूल यूनिफॉर्म में देखकर बोर हो चुके थे और अचानक एक दिन मिश्रा सर ने क्लास में आकर ऐसे एनाउंस्मेंट की जिसे सुनकर सारे बच्चों के चहरे एकदम कलरफूल हो गए बच्चों, मंडे को स्कूल में फैंसी ड्रेस कॉंपटिशन होगा जिसे जो पहनना है पहने क्या-क्या क्रेटिविटी दिखानी है दिखाओ कल संडी के चुट्टी है आपके लिए भरपूर तयारी करो और मंडे को स्कूल यूनिफॉर्म को चुट्टी दो कलास के बच्चे हैं सच में बहुत खुश थे दोफैर के चुट्टी में बस बाते ही बाते हो रही थी मैं परी बनकर आऊंगी मैं सोलजर बनकर आऊंगा और मैं पाइलेट बनकर आऊंगा अरे ये कॉम्पटिशन है कुछ तो सीक्रेट रखो आज ही बता दोगे सब तो फिर मंडे के लिए क्या खास पचेगा ओ, वेरी स्मार्ट अब हम भी देखते हैं मंडे को तुम क्या पैंसी पैन कर आती हो मुझे चैलेंज ठीक है, चैलेंज एक सब्टेड गट्टु जिंकी शाम को जैसे ही घर लोटे गट्टु ने चिला चिला कर पापा के कान पका दिये पापा, पाइलेट की ड्रेस चलो मुझे ला कर दो अभी क्या भी अरे हाँ, बाबा, कल पुरा संडे पड़ा है दोनों का कॉम्पिटिशन है न चिंकी को भी साथ लेकर जाएंगे चिंकी बताओ, फैंसी ड्रेस में क्या पहनना है तुम्हें ये सुनकर गट्टु हसते हुए बोला उसने तो अब तक डिसाइड ही नहीं किया होगा कि उसे क्या पहनना है चिंकी बिचारी सोचती रही कि वो ऐसा क्या पहन कर जाए जिससे कपडों को फैंसी डज मिले और वो कॉम्पोटिशन जीत जाए लेकिन उसे कुछ भी सूज नहीं रहा था गट्टु तो चिंकी के सामने उसे चिढ़ाने के लिए नाज रहा था मेरी पाइलेट वाली ड्रेस आ रही है तुम्हारा क्या बोलो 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 बिचारी चिंकी दुखी हो गई और मम्मी के पास जाकर रोने लगी मम्मी ने उसे समझाया और फिर कबड खोल कर उसे अपने पुराने कपड़े दिखाए चिंकी उन कपडों में बहल गई वाव मम्मी आपके तो बचपन के कपड़े भी है इसमें हाँ समझाल कर रखी है मैंने अचानक चिंकी को एक आइडिया आया और वो एकसाइटेड होकर मम्मी को बिलग गई ठैंक्स मम्मी मुझे आइडिया देने के लिए और आखिर वो दिन आ ही गया जिसका सबको इंतजार था फैंसी ड्रेस कॉम्पोटिशन का दिन मंड़ की दिन स्कुल के सारे बच्चे फैंसी ड्रेस पहन कर आये हुए थे गट्टू तो पाइलट बन कर बस इधर उधर उड़ रहा था बच्चों को जज करने के लिए खास जज बुलाए गए थे अरे कहां है वो चिंकी बेचारी डर के मारे घर से निकली ही नहीं थी तभी चिंकी की एंट्री हुई और सब उसे देखते रहे गए फिर एकदम से हसने लगे क्यूंकि चिंकी ने बहुत सारे कपड़ों के छोटे-छोटे टुकडे करके उनसे एक ड्रेस बनवाई थी अरे चिंकी और दूसरा कुछ नहीं मिला पहनने के लिए ये क्या फटे पुराने कपड़ों के दुकान लग रही हो एकदम जजस ने चिंकी को जज किया और फिर रिजल्ट सुनाया तो बच्चो इस फैंसी ड्रेस कमपटिशन की विनर है चिंकी ये सुनकर गट्टू और बंटी एकदम शौक्ड हो गए मैं जानता हूँ आप हैरान होंगे और मैं भी हैरान था चिंकी की क्रियेटिविटी देखकर आप सबने बस रेडी में ड्रेस लाकर वह पहन लिए लेकिन मैं देख पा रहा हूँ कि चिंकी ने कुछ क्रियेटिव किया उसने अपनी ममी पापा के बच्पन के कपड़ों से ले कर आज की कपड़ों में से सबका एक एक पीस लिया और एक बेहद खुबसूरा ड्रेस बनाया उसकी इस क्रियेटिवीटी से पुराने जमाने के कपड़ों का पैटर्न पता चलता है उस जमाने में क्या पहना जाता था उस टाइम का फेशन, आज का फेशन बहुत बड़े बड़े रेफरेंस जुड़े हैं उसकी इस फेशन ड्रेस से उसकी ये ड्रेस मैं आगे स्टडी के लिए भेजूँगा लेकिन अभी मैं चिंकी को बुलाता हूँ ट्रोफी लेने के लिए चिंकी स्टेज पर गई और उसने अपनी ट्रोफी लेली सबने तालियों से चिंकी का अभिनंदन किया और इस प्रकार अपनी क्रेटिवीटी दिखा कर चिंकी ने फेशन ड्रेस कॉंपोटिशन का चैलेंज पूरा किया अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें